करूना वाइरस खराएगा विश्युद्ध की वज़े है चीन और अमेरिका के बीच जंग की आहट जी हाँ वही हुआ जिसका डर था वही हुआ जिसकी आशंका थी वही हुआ जिसका अंदासा भी था अमेरिका और चीन के बीच जंग की आहट ने दस्थक दे दी है आखिरकार चीन और अमेरिका के बीच आरपार की नौबत आही गई आखिरकार दो महाशक्तियां आमने सामने आने को बेताब है जी हाँ कोरुना को लेकर चीन और अमेरिका में ठन गई है चीन और अमेरिका के बीच युद्ध की नौबत दिखाई देने लगी है साउट चाइना सी सी आई बहुत बड़ी ख़वर चीन ने अमेरिका पर किया बहुत बड़ा दावा चीन की सेना पीपल्स लिबरेशन आर्मी ने दावा किया है कि उसने अमेरिका के वार्शिप को साउथ चाइना समंदर से खदेड दिया है उधर ट्रम्प एक दिन पहले ही चीन पर जुबानी हमला करही चुके थे लेहाज़ अब चीन और अमेरिका के बीच बात जुबानी हमलों से आगे निकल चुकी है ऐसे में सवाल उठता है कि क्या एक वार्श कराएगा चीन और अमेरिका में महायुद्ध यहां था कि कोरुना वार्श को चीनी वार्श कहने वाले ट्रम्प ही थे ट्रम्प की नाराजगी इतने पर ही नहीं रुकी इसके आगे उन्होंने चीन को कड़गरे में खड़ा करते हुए कहा कि वोहन से ही इस वार्श को फैलने से रोका जा सकता था मगर चीन ने ऐसा नहीं किया चली अब आपको साउथ चाइना सी के ताजा हालात बताते हैं चीन का दावा है कि साउथ चाइना सी में अमेरिकी वार्श शिप को देखा गया इस वार्श शिप को देखा गया वो गाइड़िड मिसायल डेस्ट्रायर यूएसस बैरी था अमेरिकी वार्शिप को साउच चैनल सी में पार्सल आईलेंड के पास देखा गया था अब चीन की पी एले का दावा है कि वार्शिप बिना इजाज़त के सीमा में दाखिल हुआ था चीन पर टरंप की बढ़ती नाराज़गी के क्या माएने हैं? क्या चीन पर अमेरिकी जाँच की आँच दोनों देशों को युद्ध तक ले जाएगी? अमेरिका और चीन के युद्ध की वज़े बनेगा कोरोना वाइरस चीन के संसनी खेज खुलासे के बाद उम्मीज जताए जा रही थी कि अमेरिका कुछ ना कुछ पलटवार ज़रूर करेगा लेकिन अब तक अमेरिका की तरफ से ना तो कोई सफाई आई है और ना ही कोई बयान आया है अलकि यहां आपको याद दिलाना ज़रूरी है कि हाल ही में अमेरिका का युएस से बंकर हिल वार्शिप दक्षन चीन सागर के विवादित मलेशाई जलक्षेत्र में दाखिल हो गया था जिस हिसाब से हालात तेजी से बदल रहे हैं वायरिस की वज़े से जंग के हालात बन रहे हैं तो यह जान लेना भी बेहत ज़रूरी है कि चीन और अमेरिका अपनी अपने सामरिक शक्तियों के साथ किस पायदान पर खड़े हैं और दोनों देशों की सैन शक्ति की पूरी दुनिया में सैन शक्ति के मामले में अमेरिका पहले नंबर पर हैं अमेरिका के पास 14,000,000 सैनिक हैं चीन के पास 21,83,000 सैनिक हैं अमेरिका के पास कॉमबेट एरक्राफ्ट 2085 हैं चीन के पास कॉमबेट एरक्राफ्ट जंख्या 1232 हैं अमेरिका के पास अटेक हेलिकॉप्टर 900 सरजट हैं जबकि चीन के पास 281 अटेक हेलिकॉप्टर हैं अमेरिका के पास 6,289 टैंक है जबकि चीन के पास करीब 3500 टैंक है अमेरिका के पास 775 युद्ध पोत है चीन के पास जंगी जहाजों की संक्या 371 है अमेरिका के पास 6,185 परमाडू बम है जबकि चीन के पास मात्र 290 परमाडू बम मौजूद है दोनों देशों की सामरिक शक्तियों को देखने के बाद ये अंदाजा तो हो ही जाता है कि चीन अमेरिका के आगे काफी कमसोर साबित होगा लेकिन दोनों देशों के बीच युद्ध होता है तो कहीं न कहीं ये युद्ध विश्व युद्ध में तब्दील हो सकता है